हाय एवरीवन, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आलू पोस्तो बना रही हूँ। इसके लिए मैंने यहाँ पे चार आलू को छील के और कट कर लिया है। उसके बाद कुछ मैंने मसाले लिए हैं, जिसमें मैंने अदरक, लहसुन, काली मिर्च और जीरा लिया है। इन सभी को पीस लेंगे। मैं, मैंने यहाँ पे दो चम्मच पोस्तो लिया है। इन सभी को मैं पहले पीस लूँगी। ये मैंने पीस लिया है और उसके बाद मैंने यहाँ पे तेल गर्म होने के लिए पहले ही रख दिया था। अब मैं हींग डालूँगी और panchforan डालूँगी, साथ में ही एक तेज़पत्ता और एक लाल मिर्च भी है। उसके बाद मैं यहाँ पे एक छोटा सा प्याज डाल रही हूँ। आप चाहें तो प्याज डालें, नहीं तो नहीं डालें, आप स्किप भी कर सकते हैं। प्याज ब्राउन हो चुका है। अब मैं इसमें थोड़ी सी पहले हल्दी डालूँगी। उसके बाद ये जो मैंने तैयार करके रखा हुआ था ना मसाला, वो भी मैं इसमें डाल दूँगी, अदरक लहसुन वाला पेस्ट। और इसको ऐसे चला लेते हैं। उसके बाद हाफ़ चम्मच धनिया पाउडर और हाफ़ चम्मच से थोड़ा कम मैं यहाँ पे लाल मिर्च डाल रही हूँ। साथ में ही थोड़ा सा पानी डालूँगी इसमें। पानी डाल देने से मसाला जलता नहीं है और इसको अच्छी तरह से पहले चला लेंगे। उसके बाद ये देखिए मसाला लगभग फिफ्टी परसेंट भुन चुका है। अब मैं इसमें आलू डाल रही हूँ और आलू को भी अच्छी तरह से चला लेंगे पहले। उसके बाद मैं इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डालूँगी। इतना में मैंने एक चम्मच का यूज़ किया है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालें और इसको भी ऐसे चला के उसके बाद लगभग दो से तीन मिनट के लिए ढक देंगे। दो से तीन मिनट हो गया है, फिर से एक बार चला लेते हैं। उसके बाद मैं इसमें दो टमाटर डाल रही हूँ। दो छोटा छोटा टमाटर है। टमाटर को आप पहले ही भून लें, यानी गला लें अच्छे से, उसके बाद ही पोस्तो डालें और उसके बाद कुछ देर के लिए फिर से इसको ढक देते हैं। कुछ देर हो गया है, ये देखिए टमाटर भी अच्छे से गल चुका है। अब मैं इसमें पोस्तो डालूँगी। ये जो मैंने पीस के रखा हुआ था, पोस्तो ऐसे मिक्सी में थोड़ा सा नहीं पिसाता है, तो आप हो सके तो सिलबट्टे में पीस सकते हैं, नहीं तो अगर मिक्सी में पीसना है तो फिर आप एक उसमें प्याज डाल दें। उसके बाद मैं इसको अच्छी तरह से पहले चला लूँगी और उसको, इसको भी कम से कम तीन से चार मिनट के लिए ढक के छोड़ दूँगी। तीन से चार मिनट हो गया है। ये देखिए तेल अच्छे से छोड़ दिया है, यानी ये अच्छे से भून चुका है। अभी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। ये भुन चुका है अच्छे से। अब मैं इसमें पानी डालूँगी। पानी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा रख सकते हैं। अगर आप चावल में खाना है आपको तो आप थोड़ा पानी ज़्यादा डालें, अगर रोटी में खाना है तो थोड़ा सा कम डालें। मुझे चावल में खाना है इसलिए मैंने थोड़ा सा ज़्यादा डाला है। उसके बाद मैं इसको ढक के दो से तीन मिनट के लिए छोड़ दूँगी फिर से। दो से तीन मिनट हो गया है, ये देखिए बन के तैयार है। अब मैं इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता डालूँगी। धनिया पत्ता डालने से टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अगर हो सके तो धनिया पत्ता पत्ता ज़रूर डालें।
अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। ये देखिए, ये बन के तैयार है। गैस की आंच को बंद करते हैं और एक बाउल में निकालते हैं। ये देखिए, ये सब्ज़ी बहुत अच्छा लगता है। आप हमें कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा ये कैसा लगा आपको।